हाइटेक किसान एग्रो फार्म पर आप सभी किसान भाईयों का स्वागत है जो किसान भाई यह भी हमसे नए जुड़ हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें किसान दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है हाइटेक किसान लगातार हरे चारे पर रिशर्च कर रहा है अनुसंधान कर रहा है हमने कई बराइटियां हरे चारे की डबलब कर रखी है इसे बीच यह जो बराइटी आप देख रहे हैं यह कॉप्स पंजाबी सुडान चरी है अधिक प्रोटीन वाला यह हरा चारा है एक साल में 10 कटिंग देता है एक एकड में 20 किलो की बुआई इसकी की जाती है किसान दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं यह मेरा नरसरी प्लांट है इस चारे का यहाँ पर भी मैंने लगाया हुआ है यहाँ से कटिंग करते हुए हम धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं यह 30 से 35 दिन में लगभग 6 फिट प्लस की हाइट हो जाता है और आप पूरा नीचे से लगा के देखें उपर तक इसमें आपको कहीं भी डंठल नहीं दिखेगा मैं बार बार यह रिकमेंडेट करता हूँ कि बकरियों के लिए यह बेहद संतुलित आहार है इसमें कहीं से डंठल आपको नहीं मिलेंगे और रही बात इसमें रेसे काटे खुझली की तो आप देखिए मैं बहुत बारी करके दिखा रहा हूँ कहीं भी इसमें कोई रेसे काटे खुझली नहीं है और इसके डंठल की येगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं कितने पतले पतले डंठल है किसान दोस्तों आप देखिए कितने पतले डंठल है और यही सारे डंठल जो है 6 फिट तक की हाइट तक ये चले जाते हैं 30 से 35 दिन के अंदर इस हरे चारे को आप लगा कर गाय भेंस खास करके बकरी पालनगर जो हमारे किसान वाई कर रहे हैं अगर उनको साल भर एक संतुलित आहार चाहिए तो ये कौपस पंजाबी उनके लिए एक बहतर विकल्फ है ये भारत के सभी प्रकार के मानसून में सभी प्रकार के temperature में सभी प्रकार की मिट्टी में ये generate कर रहा है आप कहीं से भी हो 100% आप के हाँ ये generation करेगा मैं आपको चारो तरफ इस plant के दिखा रहा हूँ ये देखिए किसान दोस्तों हाइटेक किसान ग्रोफार्म इस हरेचारे के बीच की सप्लाई कैसान delivery की सुभधा के साथ देश के हर कोने में कर रहा है अगर आप लोग भी ये हराचारा लेना चाहते हैं इस हरेचारे के बीच को लगा कर अपनी जो हरेचारी की समस्या है उसको कम करना चाहते हैं तो निश्य तोर से दिये गए नमबर पर संपर्क करें